Aatma Namaste, God's love channel cheryl. आज हम सीखेंगे how to love self. तो आप लोगों को लगता है पर मैं तो प्यार करती हूँ खुद से। आप अपने आप से प्यार करते हैं बेशक, पर ये प्यार जो आप खुद से करते हैं उसकी जो जो उसका दृष्टिकोण है, जो उसका एटीट्यूड है, जो उसके मापदंड हैं, वो हैं किसी और की दृष्टिकोण से आप खुद को देख रहे हैं। जैसे कि हस्बैंड ने बोल दिया तुम कितनी ब्यूटीफुल हो तो I feel beautiful, है ना। हस्बैंड बोलते हैं you look bad, I start to look bad, है ना। मम्मी ने बोल दिया तुम बहुत बुरी, आजकल इतनी बदतमीज हो गए हो। हाँ, बदतमीजी नहीं करना है, that is not beauty, okay, and that is not good as well. क्यों? क्योंकि हम किसी और को परेशान कर रहे हैं। बट जब हमारा व्यवहार अच्छा है और हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और फिर भी जब हम कुछ बता रहे हैं तो वो हमें बोल रहे हैं नहीं आप पहले बहुत अच्छे थे, अब अच्छे नहीं रहे, तो वो जो सिचुएशन है उसमें आपको रियलाइज करना है कि लोग आपके, आपको जब तक यूज कर सकते थे तब तक आप बहुत अच्छे थे, जैसे ही आपने बोलना शुरू किया या फिर अपना पक्ष रखा या फिर आपने उनको बोला कि नहीं, this is not the way you can behave with me, तो उन्होंने आपको बुरी तरह से बिहेव करना शुरू कर दिया। और तब लोग आपको बोलना शुरू करते हैं कि पहले तुम बहुत अच्छे थे, अब मैं, अब आप अच्छे नहीं रहे, अब बहुत रूड हो गए हो, जैसे ही आपके पास पैसा आ गया आप हवा में उड़ रहे हो। तो ये जो भी चीज़ें हैं तब आपको कभी-कभी खुद के ऊपर डाउट हो जाता है, है ना। सो हम ये सब पहलू पे जाएंगे, how to love yourself unconditionally. Last time जब हम, अ, रोमांस एंड फाइनेंस का टॉपिक कर रहे थे तो किसी ने पूछा कि is, is love unconditional? तो मैंने बताया था कि no, love is not unconditional, love is always mutual. क्या कहा था मैंने? Love is mutual. Mutual क्यों? दो इंसान है, दोनों के बीच में म्यूचुअल लव होना चाहिए। मम्मी, मम, पेरेंट्स और बच्चा, अम, और, अ, husband wife, boyfriend girlfriend, siblings मतलब भाई बहन के बीच का प्यार, हर चीज म्यूचुअल होता है। एक प्रताड़ना दे और दूसरा प्रताड़ित होता रहे, that is not called mutual love, है ना। बट एक जगह अनकंडीशनल लव होता है और वो होता है खुद से खुद को प्यार करना अनकंडीशनली। दुनिया जो कहती है तुम्हारे बारे में वो दुनिया का थॉट प्रोसेस है, मैं अपने आप को प्यार करती हूँ, वो मेरा एटीट्यूड है खुद की तरफ। सो, जो हम सोच रहे थे unconditional love does not exist, अब रियलाइज होता है अनकंडीशनल लव डज एग्जिस्ट। वो एग्जिस्ट करता है कहाँ? खुद को खुद से।